गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स आज हम क्लास वन साइंस के chapter number seven healthy habits इसके बारे में पढ़ेंगे। देखो page number forty three healthy के मतलब आपको पता है? हेल्दी का मतलब आप जानते हो? हेल्दी का मतलब है स्वास्थ्यवान या स्वस्थ, और हैबिट्स का मतलब है अभ्यास। स्वस्थ रहने के लिए हम कौन कौन सी अभ्यास को हमको फॉलो करना चाहिए, इसके बारे में आज हम पढ़ेंगे। देखो यहाँ पर दिया हुआ है, ये सारे हैं हेल्दी हैबिट्स या गुड हैबिट्स। देखो यहाँ पर क्या दिया हुआ है, एक पिक्चर में क्या दिया हुआ है, एक डॉक्टर एक लड़का को ट्रीटमेंट कर रहे हैं और वो डॉक्टर के पास आया हुआ है। तो ये इस लड़का का नाम है जतिन और ये है doctor. Jatin you fall sick very often. तो डॉक्टर जतिन को क्या कह रहे हैं? डॉक्टर जतिन को ये कह रहे हैं कि आप बहुत बार क्यों बीमारी या बीमार में पड़ रहे हो। Try to follow good habits to become healthy and strong. आप अगर गुड हैबिट्स को फॉलो करे, करोगे तो आप हेल्दी और स्ट्रांग रह सकते हो। अगर आप गुड हैबिट्स को फॉलो नहीं करोगे तो आप बीमार में पड़ जाओगे। तो कौन कौन सी गुड हैबिट्स है या हेल्दी हैबिट्स है, इसके बारे में आज हम जानेंगे। देखो यहाँ पर नीचे दिया हुआ है, ये सारे हैं एक एक गुड हैबिट्स। हम अगर निरोग और स्वास्थ्यवान रहने के लिए या रहना चाहोगे तो ये सारे गुड हैबिट्स को अपने डेली लाइफ में आप इस्तेमाल करोगे या फॉलो करना चाहिए हमको। देखो ये एक गुड हैबिट्स है। Brush your teeth. Brush your teeth मतलब अपने दांतों को ब्रश करना, ठीक है। हम दिन में दो बार अपने दांतों को ब्रश करना चाहिए, एक मॉर्निंग टाइम में और एक नाइट टाइम में। हम जब सोने से पहले हमको अपने दांतों को ब्रश करना चाहिए और सुबह सुबह अपने दांतों को ब्रश करना चाहिए, ठीक है। तो ये फॉलो करना। वॉश your hands, अपने हाथों को धोए, ठीक है। अपने हाथों को ठंडे पानी में या क्लीन वाटर में धोना चाहिए। अगर हम अपने हाथों को नहीं धोएंगे तो क्या होगा, अपने हाथों में जो गंदगी, हमारे हाथ में जो गंदगी होगी वो हम जब खाते हैं तो वो गंदगी हमारे बॉडी के अंदर जाएगी और हम बहुत सारी बीमारी में पड़ सकते हैं। इसीलिए हमको साबुन से अपने हाथों को धोना चाहिए। Have a bath every day, और ये भी एक गुड हैबिट्स है, ठीक है। हम रोज नहाना चाहिए, ठंडे पानी में साबुन लगाकर रोज नहाना चाहिए। Have a bath every day. अगर आप नहीं नहाओगे तो क्या होगा? अगर आप नहीं नहाओगे तो आपकी बॉडी से दुर्गंध निकलेगी और आपके पास कोई बैठने के लिए भी पसंद नहीं करेगा। इसीलिए रोज नहाना चाहिए। और हमारे, हमको बहुत सारी बीमारी भी हो सकती है अगर हम नहीं नहाएँगे तो। Then ये भी एक गुड हैबिट्स है, ये भी हमारे डेली लाइफ में हम इसको फॉलो करना चाहिए। कॉम योर हेयर, इसका मतलब है अपने बालों को कंघी करना, ठीक है। अपने बालों को, अपने बालों में तेल लगाकर उसको कंघी करना चाहिए। तो ये सारे हैं एक एक गुड हैबिट्स। अगर हम निरोग और स्वास्थ्यवान रहना चाहते हैं तो ये सारे हेल्दी हैबिट्स या गुड हैबिट्स को हम फॉलो करना बहुत जरूरी है। Our body has many parts which work for us. और हमारे बॉडी में बहुत सारे पार्ट्स होते हैं, जैसे आईज, ईयर्स, टंग, नोज, बहुत सारे ऐसे लेग्स, बहुत सारे पार्ट्स होते हैं और वो हमारे लिए बहुत भिन्न भिन्न टाइप के काम करते हैं। जैसे आईज का काम क्या है? सी। उसी तरह ईयर्स, हियर, लेग्स, साइकिलिंग और, और क्या चलना, वैसे ही बहुत सारे पार्ट्स के भिन्न भिन्न टाइप के काम होते हैं। To stay healthy and fit all the time we must follow certain good habits. इसका मतलब है अगर हम हेल्दी रहना चाहते हैं या ऑल टाइम हमेशा अगर फिट रहना चाहते हैं तो हमको ये सारे गुड हैबिट्स को फॉलो करना जरूरी है। अगर ये सारे गुड हैबिट्स को हम फॉलो नहीं करेंगे तो हम बीमारी, हमको बीमारी हो जाएगी, ठीक है। तो ये सारा आप पढ़ना, इसको समझना और ये जो गुड हैबिट्स है इसको अपने डेली लाइफ में इसको फॉलो करना। Thank you.